Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी Economics एजुकेटर गौरी जादून, जहां पे आज पढ़ने वाले स्टूडेंट्स एवरेज कॉस्ट के बारे में। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था कि भाई टोटल कॉस्ट क्या होता है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है। तो अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया है तो डेफिनेटली जाके आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, because Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जो प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। अगर मैं CBSE की बात करूँ तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, वो भी absolutely free of cost. And we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक। यहाँ पे आपको मिल जाएंगे E-Notes और ई बुक्स भी, जिसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो सबसे पहले जाकर आप उसको चेकआउट कर लो। और इसी बात पर सबसे पहले क्या करना है, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को स्टूडेंट्स। फिर भी कोई डाउट हो तो आप हमारे एप्लीकेशन, हमारी वेबसाइट को जाके देख सकते हो। और सिर्फ CBSE नहीं भाई, हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी कवर करते हैं, जैसे कि UP board, MP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan board. तो भाई इतनी बढ़िया बात पे तो एक लाइक तो डेफिनेटली बनता है स्टूडेंट्स। तो जल्दी शेयर कर दो ये वीडियो और स्टार्ट करते हैं आज की ये क्लास। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट्स, एवरेज कॉस्ट। मैंने आपको क्या बोला था कि जो कॉस्ट का जो कॉन्सेप्ट है, एक तो ये बहुत रिपीटेटिव है, हर बार आता है पेपर में और बहुत कंफ्यूजिंग है। आप खुद से पढ़ने बैठोगे ना एक बार में तो आपको समझ नहीं आएगा। So that is why it is important for you कि आप अपने नोट्स टाइमली बनाएंगे, आपको रेगुलर रहना है, कंसिस्टेंट रहना है, ताकि आपको सारी सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। जब हमें पता है कि ये चीज़ आने वाली है पेपर में तो क्यों हमें लापरवाही करनी, राइट। चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास फिर। चलो भाई, तो पहले रिवीजन करा दूं कि मैंने पहले क्या पढ़ाया था, बताओ। देखो सबसे पहले आपको याद रखना है, हमने तीन चीजें पढ़ी थी, ठीक है। टोटल कॉस्ट क्या होता है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है। तीन चीजें हमने पढ़ी है। इसका डायग्राम से मैं आपको बता देती हूँ और आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगी एकदम फटाक से, ठीक है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि इस तरीके का हमारा ग्राफ बनता है। यहाँ पे जीरो रहेगा, यहाँ पे एक्स रहेगा, यहाँ पे वाई रहेगा। यहाँ पे आप क्या लिखते हो स्टूडेंट्स, आउटपुट, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या लिखोगे, मैं आपको तीनों की चीजें एक ही ग्राफ में समझाने वाली हूँ। तो यहाँ पे आप लिखोगे टोटल कॉस्ट, यहाँ पे लिखोगे टीवीसी और टीएफसी, ठीक है। अब सबसे पहले जो बात आती है मेरी कि भाई टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट वो कॉस्ट है मतलब कि जीरो लेवल आउटपुट पे भी कुछ ना कुछ खर्चा तो हमारा डेफिनेटली रहने वाला है। इसलिए हमेशा क्या होता है, पैरेलल होता है, हॉरिजॉन्टल होता है एक्स एक्सिस के। तो जो मेरा टीएफसी है वो कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है। रिवीजन करा रही हूँ बिकॉज अगर ये चीज़ याद नहीं तो ये वाली चीज़ें कनेक्ट नहीं कर पाएंगे अपन, ठीक है। डिटेल में जानना है स्टूडेंट्स तो आपको पहला वाला वीडियो देखना पड़ेगा, और जिनने देखा है वेरी गुड, ठीक है। और अगर कोई डाउट होगा तो वो भी रिवीजन हो जाएगा हमारा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स हमें कि जो मेरा टोटल वेरिएबल कॉस्ट है उसकी एक पॉलिसी है भाई कि जैसे जैसे आउटपुट बढ़ेगा तो मेरा टीवीसी भी बढ़ने वाला है, लेकिन इनिशियली जब बढ़ता है तो डिक्रीजिंग स्पीड पे बढ़ता है, लेकिन बाद में रफ्तार पकड़ लेता है। इसलिए इसका शेप कैसा है, इनवर्सली एस है, इस तरीके से। तो ये क्या हो गया मेरा टीवीसी, क्लियर हुआ? तो ये क्या होता है, इनवर्सली एस शेप्ड रहता है। जीरो लेवल आउटपुट पे भी जीरो ही रहता है, बिकॉज जैसे जैसे आउटपुट बढ़ेगा तभी तो खर्चा बढ़ेगा ना। फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है, वो खर्चा अगर हमने अभी कुछ किया भी नहीं है, जीरो लेवल आउटपुट पे भी है, फिर भी खर्चा होता है। जैसे कि हमारा इलेक्ट्रिसिटी का बिल है ना, वो तो देना पड़ेगा, भले आपने आप उस घर में रुके हो नहीं रुके हो, आपको देना तो पड़ेगा ना। तो वो क्या होता है, हमारे एक तरीके से परमानेंट वाला खर्चा है, तो फिक्स्ड रहता है। लेकिन वेरिएबल कॉस्ट क्या रहता है, अगर मेरे घर पे कोई काम करने आएगा तो मैं उसको पैसे दूंगी, अगर कोई काम करने आएगा ही नहीं तो मैं उसको पैसे क्यों दूंगी। तो ये क्या हो गया, अगर मैं काम देती हूँ, अपने आउटपुट बढ़ाती हूँ, तभी मेरा क्या बढ़ेगा, एक तरीके से टीवीसी बढ़ेगा। Clear? So that is why ये क्या होता है, इनवर्सली एस शेप्ड रहता है। समझ आया? ओके। नेक्स्ट जो मेरे पास रहता है स्टूडेंट्स वो होता है टोटल कॉस्ट। और जो टोटल कॉस्ट होता है वो क्या होता है बेसिकली कि total variable cost plus total fixed cost. अब मैं दोनों का टोटल लगा रही हूँ, ये क्या रहता है, तो जीरो लेवल आउटपुट पे भी जीरो रहता है, और टीएफसी क्या रहता है कि जीरो अगर मेरा आउटपुट है उस पर भी कुछ ना कुछ तो खर्चा होता है। सपोज मैंने टेन ले लिया तो इसका टोटल कितना आ गया, टेन। मतलब मैं ये बोल सकती हूँ कि जो टोटल कॉस्ट है ये जीरो लेवल ऑफ आउटपुट पे जीरो नहीं रहने वाला, ये कितने से बढ़ेगा, जितना सा टोटल फिक्स्ड कॉस्ट है। सो दैट इज वाई यहाँ से ये होता है, और ये भी हमारा इनवर्सली एस शेप्ड ही रहता है। तो ये तीनों क्या चीज़ें हैं स्टूडेंट्स, एक तरीके से मैंने आपको बता दिया कि इन तीनों का क्या शेप रहता है और कैसे बनता है। क्या है ये मेरा, these are my short run cost, और ये उनके कर्व्स हैं। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से आपको बिल्कुल दिमाग में फिट होना चाहिए, है ना, मैग्नेट की तरह चिपका रहना चाहिए ब्रेन में कि किस तरीके से काम होना है, राइट। चलो भाई, तो होपफुली सबका रिवीजन हो गया होगा। मैंने बहुत क्विकली समझाया है, बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं हम। चलो भाई आगे बढ़े। So what we are going to study students, सबसे पहले कि एवरेज क्या होता है। एवरेज हम सभी को पता है भाई, मैथ्स में सबसे सिंपल चीज़ वही लगती थी मुझे, एवरेज कैसे निकालना है, बाकी तो मेरे बस की नहीं थी मैथ्स। सो एवरेज कॉस्ट क्या होता है, this is the per unit cost, explain the relationship between cost and the output in a more realistic manner. From total fixed cost, total variable cost and total cost we can obtain per unit cost. यानी पर यूनिट कितना खर्चा बैठ रहा है ऑन एन एवरेज, उसको पता लगाने का हमारा जरिया क्या होता है, एवरेज कॉस्ट। तो there are three kinds of per cost. जैसे कि हमने total cost, total variable cost, total fixed cost पढ़ा है ना, वैसे ही इसमें भी तीन चीज़ें आता है। पहला क्या आएगा हमारा, आएगा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट, फिर क्या आएगा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, जैसे कि यहाँ पे लिखा है, फिर लास्ट में आता है मेरे पास एवरेज टोटल कॉस्ट, जिसको हम लोग एसी भी बोलते हैं। क्लियर, एसी भी बोलते हैं। तो सबसे पहले तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। तो हम क्या बोल रहे हैं, एवरेज का मतलब क्या होता है, पर यूनिट कॉस्ट को निकालना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एवरेज कॉस्ट। ओके, डन। तो अब देख लेते हैं भाई कैसे निकलेगा। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं भाई एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है। So average fixed cost refers to the per unit fixed cost of production. It is calculated by dividing. अब देखो हमें टोटल लगाना बहुत जरूरी है, तो टोटल मेरे पास क्या गिवन है, टी एफ सी, उसको मैं किससे डिवाइड करने वाली हूँ, बाय द टोटल आउटपुट, जिसको हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं। तो इससे मेरा क्या आ जाएगा, average fixed cost. So average fixed cost क्या होता है स्टूडेंट्स, एक तरीके से जो मेरा टी एफ सी रहता है उससे हम लोग पूरा कैलकुलेट करते हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा, तो average fixed cost is equal to total fixed cost and quality of content. तो ए एफ सी जो हमारा रहने वाला है falls with the increase in output and T F C remain same at all levels of output. तो हमें याद रखना है कि एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट क्या रहता है students, it refers to the per unit fixed cost of production. It is calculated by dividing T F C by total output. ये एक्चुअली डिवीजन था लेकिन ये दोनों ज्वाइन हो गया, so you have to remember it is like this, right. So इसका फॉर्मूला आपको ये वाला ही लिखना है। Clear? Quickly take a screenshot of it, जल्दी से लेना है। तो जो मेरा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है ना वो हमेशा गिरता है with the increase in output, because fixed cost क्या होता है, जो स्टार्टिंग का खर्चा आपने लगा दिया, तो अब जैसे जैसे जाओगे तो आपका खर्चा वो कम होने लगता है। क्यों भाई? बिकॉज अगर मैंने कोई चीज़ सामान खरीद लिया तो इनिशियली तो जैसे कि मैंने कोई गाड़ी खरीदी तो इनिशियली तो भाई लाख कितने सारे पैसे हमारे गए, लाख रुपए। अगर मैं बात करूँ किसी स्कूटी की, आजकल कोई भी स्कूटी वन लाख से कम की है नहीं, तो आपके वन लाख रुपीस गए, तो इनिशियली तो आपका खर्चा खूब बढ़ गया, लेकिन साल भर के लिए भाई आपका वो जो आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ट्रांसपोर्टेशन लेते थे, कैब लेते थे, उनका खर्चा तो बढ़ गया ना। तो इवेंचुअली धीरे धीरे अगर आप बढ़ोगे तो आपका जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो कम होता है। तो वही वाला फॉर्मूला यहाँ पे भी है, that average fixed cost falls with the increase in output as TVC remains same at all levels of output. TVC क्या था मेरा, वो सेम रहता था, लेकिन जो मेरा एवरेज है वो गिरेगा। तो आपको याद रखना है प्रॉपर्टी एक कि जो हमारा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है ना, it will fall with increase in output. अब मैंने आपको इससे पहले एक बात बताई थी कि अगर आउटपुट बढ़ेगा तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट बढ़ेगा, है ना। अब एक और चीज बता रही हूँ कि अगर आउटपुट मेरा बढ़ेगा तो मेरा जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो कम हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। Quickly take a screenshot of it. इसमें बहुत सारी चीज़ें, माइन्यूट माइन्यूट चीज़ें जो हमें याद रखने की ज़रूरत है। दैट इज़ वाई ये चैप्टर डिफिकल्ट हो जाता है कि कितना याद रखें और कैसे याद रहेगा जब आप उसकी रेगुलर प्रैक्टिस करोगे, क्वेश्चंस मैक्सिमम करोगे। और मैंने सोच लिया कि इस पर्टिकुलर चैप्टर के लिए तो मैं आपको क्वेश्चंस कराने वाली हूँ अच्छे से, यहाँ पे भी करेंगे और फिर जब हमारा एग्जाम का रिवीजन आएगा उसमें भी बहुत बढ़िया तरीके से रिवीजन करेंगे, ठीक है। बिकॉज मैं नहीं चाहती भाई कि बस बोर्ड एग्जामिनेशन नहीं तो बहुत हल्के में हम economics को लें, ठीक है। Economics is a tough subject, अगर आप उसको टाइम नहीं देते हो और आप एक दिन पहले खोलने बैठोगे कि आप पढ़ लेते हैं कल पेपर है तो नहीं होगा क्लियर, मैं पहले ही बता देती हूँ, हो भी जाओगे तो किनारे पास हो जाओगे। लेकिन अगर अच्छा स्कोर करना है तो आपको उसको पढ़ना पड़ेगा, अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। It is not that easy subject, क्लियर, समझ आया? ओके, तो सबसे पहले हमने क्या बोला था कि अगर मेरा आउटपुट इंक्रीज हो रहा है तो मेरा जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो गिरेगा। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि आउटपुट और मेरा जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है इन दोनों के बीच में क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है, उल्टा चलते हैं दोनों, ठीक है। तो हमने क्या बात करा था, जो मेरा एक तरीके से टोटल फिक्स्ड कॉस्ट है वो क्या था, बारह ही था थ्रू आउट फिक्स्ड है। और मैंने क्या बोला था, अगर आउटपुट बढ़ रहा है मेरा तो मेरा जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो गिरना चाहिए, ये कंडीशन थी। आउटपुट मेरा बढ़ रहा है भाई, जीरो से पाँच हो गया, बिल्कुल सही बात है। क्या मेरा जो ए एफ सी है वो गिर रहा है? क्या फॉर्मूला है मेरा, T F C divided by output, this is the formula है ना, T F C divide by output is equals to A F C, ये हमारा फॉर्मूला है। मतलब बारह को मैं जीरो से डिवाइड करूंगी तो इन्फिनिटी आना है, ठीक है। बारह से एक से डिवाइड करूंगी तो बारह आएगा, बारह से दो से डिवाइड करूंगी तो छः आएगा, ट्वेल्व डिवाइड बाई थ्री हमारा फोर होता है, ठीक है, ट्वेल्व डिवाइड बाई फोर हमारा थ्री होता है, और बारह को मैं पाँच से डिवाइड करूंगी तो टू पॉइंट फोर समथिंग हमारा कुछ वैल्यू आने वाला है। तो क्या ए एफ सी गिर रहा है? क्या हमारा रूल कहता है कि अगर आउटपुट मेरा बढ़ रहा है तो मेरा ए एफ सी कम होना चाहिए। तो भाई ए एफ सी तो मेरा कम हो रहा है, बारह से छः, चार, तीन और फिर दो पे आ गया। तो डेफिनेटली मैं बोल सकती हूँ कि जो मैंने रूल पढ़ा है वो तो सही है। अब इसका देखते हैं कि भाई स्केड्यूल हमने देख लिया, अब ग्राफ कैसे बनता है। तो याद रखना कोई भी चीज़ गिर रही है तो भाई ऊपर तो जाएगी नहीं, नीचे ही आएगी। So you have to remember जो हमारा ए एफ सी होता है ना स्टूडेंट्स, वो कुछ इस तरीके से बनता है। और आपको याद रखना है कि बिल्कुल टच नहीं करना चाहिए दोनों एक्सिस पे, यहाँ पे बिल्कुल भी टच नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बता रही हूँ जो आपका एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कि सबसे पहले तो जो हमारा ए एफ सी कर्व होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, क्योंकि हमने क्या बोला है कि ए एफ सी फॉल करता है with the increase in output. अगर आउटपुट बढ़ेगा तो एवरेज फिक्स कॉस्ट जो है हमारा गिरना चाहिए। नेक्स्ट क्या है हमारा, जो हमारा ए एफ सी कर्व है is a rectangular hyperbola, very very important, ठीक है। That is the area under the curve remains the same at all points. मतलब ये जो आप एरिया देख रहे हो ना, ये जो पूरा का पूरा एरिया है ये हमेशा ही सेम रहता है। सो that is why कभी भी हमारा ना तो एक्स एक्सिस को टच करेगा ना वाई एक्सिस को टच करेगा। और इस कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। इस पर हम ऑलरेडी अच्छे से और डिस्कशन करेंगे, do not worry about that. लेकिन फिलहाल के लिए आपको क्या समझना है, दो चीजें हैं कि भाई ए एफ सी का क्या है, अगर आउटपुट बढ़ेगा तो मेरा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो गिरेगा। किस तरीके से गिरेगा, कुछ इस तरीके से गिरेगा, और कभी भी ना तो एक्स एक्सिस को टच करेगा ना वाई एक्सिस को टच करेगा। और ये जो डिस्टेंस बिटवीन है ये हमेशा इक्वल रहता है। और इस कंडीशन को मैं क्या बोलती हूँ, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। क्लियर हुआ? Okay, quickly take a screenshot of it, जल्दी से फटाक से।
Let me know when you are done, okay? You have to write in the comment section क्या आपको ये वाला पार्ट समझ आ रहा है, क्या इसमें और आपको और धीरे मैं पढ़ाऊँ, आपको मुझे फीडबैक देना पड़ेगा। So that is why you have to give, uh, in writing, है ना। आपको कमेंट में मुझे बताना रहेगा कि कैसी लग रही है आपको क्लासेस, ओके। तो अभी तक हमने दो चीजें देखी थी, है ना। तो अब मैं इसको बताती हूँ कि आप इसको कैसे कर सकते हो। पहला रूल, यहाँ पे जीरो लिखा, यहाँ पे एक्स लिखोगे, यहाँ पे वाई लिखोगे, यहाँ पे क्या लिखते हैं हम, आउटपुट लिखते हैं। ये तो अब, अब तक आ गया होगा। यहाँ पे क्या लिखोगे, जैसे कि अब मुझे ए एफ सी निकालना है तो मैं ए एफ सी लिखूंगी। हमने क्या बोला है कि विद इंक्रीज इन आउटपुट वो गिरेगा, और ये कभी भी टच क्यों नहीं करता, बिकॉज जो मेरा टोटल फिक्स्ड कॉस्ट है वो कभी भी जीरो नहीं होता। और मैं निकाल किससे रही हूँ, what is the formula of average fixed cost, कि टोटल फिक्स्ड कॉस्ट रहता है डिवाइडेड बाय हमारा आउटपुट। तो जब टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कभी जीरो होगा ही नहीं, है ना, तो वो यहाँ पे टच करेगा नहीं। तो डाउनफॉल जरूर हो रहा है लेकिन कभी भी कम नहीं होना है, है ना, खत्म नहीं होना है, खर्चा तो फिर भी रहेगा ही रहेगा। दैट इज वाई वो कभी भी टच नहीं करता ना एक्स एक्सिस को ना वाई एक्सिस को। तो इसका कैसे ग्राफ बनेगा स्टूडेंट्स हमारा, कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये आपको याद रखना है। दूसरी चीज ये है कि जो डिस्टेंस है हमेशा सेम रहता है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। ये आपको याद रखना है। और हर एक चीज, हर एक ग्राफ क्यों ऐसे बन रहा है, क्या इसका शेप है, आपको याद होना चाहिए, ठीक है। So it is downward sloping, you have to remember this. Quickly take a screenshot of it, अपने कॉपी में भी बना के देखो कि आपसे एग्जैक्टली ऐसा बन रहा है कि नहीं बन रहा है, टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ। ओके, क्विकली जल्दी से, डन। चलो जी, so this is the curve. जैसे कि आपने देखा डाउनवर्ड स्लोपिंग ए एफ सी हमारा यहाँ पे है, तो जो कर्व है डाउनवर्ड स्लोपिंग है, क्यों है, बिकॉज जैसे ही आउटपुट बढ़ेगा तो मेरा जो एवरेज फिक्स कॉस्ट है वो हमेशा गिरता है। क्लियर हुआ? कंडीशंस आपको लिखनी है, याद रखनी है। ओके जी, आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया था, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि क्यों ऐसा है कि कभी भी दोनों एक्सिस को टच क्यों नहीं करता। मैंने आपको अभी उसका एक रीजन बता दिया है। वैसे as A F C is rectangular hyperbola, it approaches both the axis, मतलब दोनों के पास तो जरूर जाता है लेकिन कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करता। इट नेवर नियर पहुंचता है लेकिन never touches them. A F C can never be zero, very important. A F C can never be zero because S T F C can never be zero, जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो ये आंसर क्या है, that why AFC can never be zero और why AFC never touches both the axes.
So you have to remember this कि इसका आंसर क्या है भाई, बिकॉज जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो किससे निकलता है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट से। जब टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कभी जीरो नहीं हो सकता तो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कैसे जीरो हो सकता है, right. So AFC curve can never touch Y axis because at zero level output also TFC is positive value, and similarly any positive value divided by 0 will be an infinite value. So that is why it can never touch y axis. Infinite है ना, वो तो आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा, कभी वो रुक ही नहीं रहा कि वो इंटरसेक्ट करे, right. Quickly take a screenshot of it. Done, समझ आया स्टूडेंट्स? नेक्स्ट है हमारे पास व्हाट इज एवरेज कॉस्ट। अभी हमने क्या पढ़ लिया कि भैया हमारा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है, अब हम पढ़ने वाले कि हमारा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, है ना। सो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, अब जैसे कि हमने टीएफसी से वो निकाला था तो ये भी तो हमारा टीवीसी से निकलेगा। सो टीवीसी डिवाइडेड बाय क्यू, इससे हमारा क्या निकल के आ जाएगा स्टूडेंट्स, हमारा निकल के आएगा AVC. So average variable cost is equals to TVC divided by Q, simple था। So average variable cost refers to the per unit variable of cost of production. It is calculated by this, जो मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिखा है। AVC initially falls with the increase in output. Once the output rises till optimum level, AVC start rising. It can be better understood with the help of the table and figure, जिसको हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, क्विकली, ओके ओके स्टूडेंट्स। तो भैया हमें क्या याद रखना है कि बेसिकली जैसे कि हमने निकाला था ना फिक्स्ड फैक्ट कॉस्ट वाला, वैसे ही वेरिएबल वाला भी निकालना है कि जो मेरा टोटल वेरिएबल कॉस्ट मेरा यहाँ पे गिवन है, है ना, टोटल वेरिएबल कॉस्ट जो मेरे पास गिवन है उसको अगर मैं डिवाइड कर देती हूँ हमारे टोटल आउटपुट से, तो क्या निकल के आ जाएगा बेसिकली हमारा एवीसी। बस इतनी सी कहानी हमें याद होनी चाहिए। क्या इतनी कहानी हमें याद रहेगी? चलो अब उसको हम लोग थोड़ा शेड्यूल से और थोड़ा ग्राफ से समझते हैं तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। सो टोटल अगर हम बात करते हैं हमारा एक तरीके से एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का, है ना, तो सबसे पहले हमारे पास टोटल वेरिएबल कॉस्ट होना जरूरी है और आउटपुट होना चाहिए। तो 1 2 3 4 5 एंड टोटल वेरिएबल कॉस्ट जैसे कि क्या बोलता है कि जैसे जैसे आउटपुट बढ़ता है, हमने पिछले वाले, अ, सेशन में पढ़ा था स्टूडेंट्स कि जैसे जैसे आउटपुट हमारा बढ़ता है, so whenever there is an increase in output, है ना, तो जो मेरा वेरिएबल कॉस्ट है वो भी बढ़ता है। क्या ये चीज़ हमने पढ़ी थी पिछले सेशन में ही पढ़ी है। तो अब हमें पता लगाना है कि अगर ये बढ़ रहा है तो क्या हमारा ये भी बढ़ेगा। अब ये हमें फिगर आउट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं, जो हमारा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट है उसका क्या फॉर्मूला है, TVC divided by quantity. So TVC जो मेरे पास गिवन है दैट इज 0, 6, 10, 15, 24 एंड 35। तो 0 से 0 को डिवाइड करूंगी कुछ नहीं आना, ठीक है। 6 को अगर मैं 1 से डिवाइड करूंगी तो 6 आएगा, 10 को 2 से डिवाइड करूंगी तो भी 5 आएगा, 15 को 3 से डिवाइड करूंगी फिर भी 5 आ रहा है, ओके।
फिर 24 को 4 से डिवाइड करूंगी तो 6 आ रहा है और 35 को 5 से डिवाइड करूंगी तो 7 आ रहा है। तो मैंने ये चीज़ नोटिस करी, जैसे कि जो मेरा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट वाला जो इससे पहले वाला हमने पढ़ा था उसमें क्या हो रहा था, डायरेक्टली ऐसे करके नीचे आ रहा था, जहाँ पे दोनों ही दोनों एक्सिस को वो टच नहीं कर रहा था, ठीक है, ये भी डाउनवर्ड स्लोपिंग था। लेकिन जब मैं बात करती हूँ स्टूडेंट्स एवरेज वेरिएबल कॉस्ट की ना, अगर एवीसी की, तो आप देखो कि इनिशियली तो ये राइज हो रहा है, फिर ये थोड़ा डिक्रीज होने लगा, फिर ये कांस्टेंट हो गया, फिर से राइज होने लगा और इंक्रीज हो गया। तो क्या हो रहा है कि पहले ये हो रहा है इंक्रीज, फिर हो रहा है डिक्रीज, फिर हो रहा है कांस्टेंट और फिर हो रहा है इंक्रीज। तो कुछ इस तरीके से इसकी पूरी साइकिल है। किसकी साइकिल है भाई? एवीसी की। सबसे पहले इंक्रीज हो रहा है, फिर डिक्रीज होके कांस्टेंट हो रहा है और फिर से इंक्रीज हो रहा है। तो इसका ग्राफ हमारा कैसे बन सकता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इनिशियली हमारा जो एवीसी है स्माइल की तरह, ऐसे याद रखना इसको, एवीसी को कैसे याद रखना है, इट्स अ स्माइल, ये है बस, this is ABC, that's it. तो पहले क्या होगा, इनिशियली यहाँ पे वो इंक्रीज हुआ, ठीक है, फिर थोड़ा कम हुआ, फिर कांस्टेंट हुआ, ये दोनों सेम रहेंगे और फिर आप अचानक से ऊपर बढ़ा दो, तो ये क्या होता है मेरा एवीसी। क्लियर हुआ? एक स्माइल है, ठीक है, टेढ़ी स्माइल। ओके, सो बेसिकली आपको याद रखना है स्टूडेंट्स, जो मेरा टोटल वेरिएबल कॉस्ट है आपका जो यहाँ पे निकला है, उसको जब मैं डिवाइड करूंगी विद द आउटपुट, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एक तरीके से एवीसी आ जाएगा। एवीसी का क्या फंडा है, इनिशियली इंक्रीज होगा, फिर डिक्रीज होगा, फिर कांस्टेंट हो जाएगा और फिर से इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर, समझ आया? So that is why we can say that कि इसका ग्राफ कैसे बनने वाला है, कुछ इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे कि 1 पे कितनी वैल्यू है, 6, तो भाई 1 पे मैंने 6 कर दिया। फिर क्या है भाई, 2 पे है 10, तो 2 पे है हमारा एक तरीके से आउटपुट पे 10, राइट। फिर क्या है मेरे पास कि 3 पे है हमारा, ओके ये वाला देखना पड़ेगा, 1 पे है हमारे पास 6, 2 पे है मेरे पास 5। Okay, we have to compare this output plus AFC. मैं एक बार को टोटल वेरिएबल कॉस्ट देख रही थी। सो, 2 है हमारे पास, उसके बाद 5 आ गया, राइट। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, 3 पे मेरे पास आ गया अगेन 5, तो 3 पे भी 5 आ गया। फिर क्या हो गया, 4 पे मेरे पास 6 आ गया, 4 पे 6 आ गया, ठीक है जी। और 5 पे क्या आ गया, 7, तो 5 पे क्या आ गया, 7। तो ये कुछ इस तरीके से आपका जो ग्राफ बनेगा, इसको हम क्या बोल सकते हैं, AVC, that is average variable cost. Fine, clear हुआ? देखो दो ग्राफ्स पढ़े हमने अभी तक, कौन कौन से पढ़े भाई? पहले जो हमने पढ़ा था ये था, ठीक है, ये है हमारा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट। आपने देखा कि वो डाउनवर्ड स्लोपिंग है, ठीक है। वहीं पे जब मैं अभी पढ़ा रही हूँ आपको वो क्या है, एवीसी। और एवीसी का ग्राफ कैसे होता है स्टूडेंट्स, बेसिकली उल्टी हमारे ऐसा टेढ़ी स्माइल चल रही है, ये क्या हो जाएगा मेरा एवीसी। फ्री हैंड कर्व्स बनाना भी आपको आना चाहिए, ओके। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। So you can take a quick screenshot of this one and then we'll move forward.
डन, ओके। तो आपको समझ आया कि कैसे आपको शेड्यूल बनाने हर एक पर्टिकुलर, जैसे कि चाहे वो एवीसी हो, टीएफसी हो, कुछ भी हो, आपको शेड्यूल और उसका ग्राफ बनाना आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आपको याद रखना है कि इस तरीके का इसका कर्व होने वाला है। क्लियर, समझ आया? ओके। नेक्स्ट वी हैव कि हमने देखा भाई टेबल में कि एवीसी क्या है, इनिशियली फॉल होता है with the increase in output and after reaching its minimum level of 5 it starts rising again. Minimum के बाद फिर से राइज करने लगता है। It is obtained by plotting the points. AVC is a U shaped curve, ये आपको याद रखना है। It's a U-shaped curve as it initially falls and then remains constant for a while and finally starts increasing, जो मैंने आपको बताया। Quickly take a screenshot of it. ये इंपॉर्टेंट है, सारे सारे जो पॉइंट्स हैं ना आप यहाँ पे देख रहे हो, each and every point is very important for you, you can make notes from these. Okay, on that note let's move on. So let's come on to average cost now. What is average cost? जैसे कि हमने टोटल कॉस्ट क्या पढ़ा था कि वो टीएफसी प्लस टीवीसी का अगर दोनों को मैं ऐड कर दूंगी तो मेरे पास टोटल कॉस्ट आ जाएगा। ये मैंने पढ़ा था that total cost is equal to TFC plus TVC, right. अब हम बात करें स्टूडेंट्स हमारा एवरेज कॉस्ट किस तरह होने वाला है, जिसको हम लोग बोलते हैं एसी, ठीक है। So average cost refers to the per unit of total cost of production, जिसमें हम बात करेंगे जो हमारा टोटल कॉस्ट होता है, ठीक है, टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय हमारा हो जाएगा क्यू, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एवरेज कॉस्ट। क्या इसमें किसी को डाउट है? नहीं। पर हमने देखा था जो टोटल कॉस्ट है ना, उसमें हमने देखा था कि वो कभी भी जीरो हो नहीं सकता, क्योंकि क्या है, टीएफसी हमारा फिक्स्ड रहता था, जैसे कि हमने 12 पढ़ा था वो फिक्स्ड रहता था, और ये फिक्स्ड रहता था तो जीरो पे नहीं हो सकता, लेकिन कोई चेंजेस भी नहीं करता था। जो भी चेंज आता था टीसी में वो किसकी वजह से आ रहा था, टीवीसी की वजह से आ रहा था। ये हमने पढ़ चुका है। सिमिलरली अब मैं यहाँ पे बात करती हूँ स्टूडेंट्स, ये आपका फॉर्मूला है कि एसी को कैसे डिराइव कर सकते हैं, total cost divided by the output. Now हम बात करें एसी क्या हमारा एवरेज कॉस्ट है, टीसी हमारा टोटल कॉस्ट है और क्यू हमारा क्या हो गया, टोटल आउटपुट। अब जैसे कि मैंने टोटल कॉस्ट निकाला था, सिमिलरली मैं अपना एवरेज कॉस्ट भी निकाल सकती हूँ, तो मेरा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, that is A F C plus हमारा ए वी सी। तो जब मैं वेरिएबल फैक्टर और फिक्स्ड फैक्टर को ऐड कर दूंगी तो मेरे पास एवरेज कॉस्ट आ जाएगा। क्या इसमें किसी को डाउट है? Quickly take a screenshot of it. देखो I am giving you time to make your own notes. देखो Economics में आपके पास डेफिनेटली बुक है, बुक में सब लिखा है। I have seen this a lot of times कि whenever you know teachers ask to make notes or something like that, students का रहता है मैम ऑलरेडी बुक में गिवन है। तो हाँ, बुक में तो डेफिनेटली गिवन है, बुक में तो सारी चीज़ें गिवन है, बट आपके दिमाग में गिवन है कि नहीं है, बनाना आपको खुद से रहेगा ना, पेपर में आपको बुक नहीं मिलने वाली है। So if someone is requesting you to make notes, इसका मतलब ये है कि that will help you out. We also know that कि बुक्स में हर एक चीज़ गिवन है, राइट? सो उस चीज़ों पे ना ध्यान देके आपको अपने खुद के सेल्फ ग्रोथ पे ध्यान देना है। So you will have to make notes, और नहीं तो आपको अपने खुद के हैंड रिटन नोट्स भी बना सकते हो, नहीं तो अदरवाइज आप नोट्स आपको लग रहे हैं किसी जगह के तो वहाँ से भी आप ले सकते हो, लेकिन नोट्स ज़रूरी है, ठीक है। उससे आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिलती है। बुक में तो सारी चीज़ें गिवन है, नोट्स क्यों होते हैं? क्विक रिवीजन के लिए, ताकि आप जैसे ही वो नोट्स को पढ़ो आपको तुरंत याद आ जाए कि भाई क्या हमारा फंडा था, क्या इस पूरे टॉपिक का एजेंडा था, right? So that is why notes ज़रूरी हैं students. So rather you can make your own notes और you can purchase your notes और you can arrange from somewhere, लेकिन you will need notes. Book खोल के बैठोगे पेपर के एक दिन पहले, सीधे घबराहट होने वाली है, बिकॉज इतनी मोटी बुक है और आप सोच रहे हो कि मुझे सब समझ आ जाएगा, तो नहीं आएगा। उस चीज़ में क्या काम आएगा? आपके नोट्स ही काम आएंगे। ये बात अभी आपको समझ नहीं आ रही, जब आपके पेपर आएंगे तब आपको समझ आएगा। So that is why if we are requesting you to make notes, it is for your benefit, so make it fine. And I am giving you time as well कि भाई हर, हर एक पॉइंट के बाद मैं स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको बोल रही हूँ, because I know that is important for you to understand. The language here is very easy for you to understand, so you can make your own notes over here, right? So what is average cost? Average cost हमारा क्या होता है? एक तरीके से total cost divided by output, और जो हमारा एवरेज कॉस्ट रहता है is equal to A F C plus A V C. Clear? ये समझ आया? Okay. So now let's discuss students कि भाई अब इसका कैसे स्केड्यूल बनेगा। तो हमने क्या पढ़ा था, जैसे कि हमने सारा भी फॉर्मूला निकाला, तो ए एफ सी अगर हमें निकालना है, ए वी सी हमें गिवन है, दोनों को मैं ऐड कर दूंगी तो मेरा क्या आ जाएगा? Average cost. So that is why output मेरे पास ये गिवन है, एवरेज फिक्स कॉस्ट मेरा ये गिवन है कि ये भी डाउनवर्ड स्लोपिंग है और ये भी भाई एक तरीके से डाउनवर्ड स्लोपिंग है कि पहले इंक्रीज तो थोड़ा सा होता है, फिर डिक्रीज होके कांस्टेंट हो जाता है, फिर ऊपर उठने लगता है। हमने देखा ना टेढ़ी स्माइल है इसमें, और ये इसका कुछ इस तरीके से ग्राफ था, ठीक है। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनता है किसमें? एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट में, और यहाँ पे क्या बनता है हमारा यू शेप्ड कर्व बनता है, ठीक है। अब हम बात करें स्टूडेंट्स हमारे एवरेज कॉस्ट की, वो क्या होने वाला है, दोनों को जब मैं ऐड कर दूंगी, सो दैट इज वाई ये तो डैश ही रहने वाला है। 12 से और 6 को मैं ऐड कर दूंगी तो मेरे पास 18 आ गया, 6 प्लस 5 मेरे पास 11 हो गया, ठीक है, 4 प्लस 5 मेरे पास 9 हो गया, 3 प्लस 6 मेरे पास 9 हो गया, एंड 2.4 प्लस 7 हमारे पास कितना हो जाएगा, एट, 9.4। तो ये हमारे टोटल के टोटल एक तरीके से हमने कैलकुलेट कर लिया। बहुत ईजी है, अगर आपने टोटल की सारी वैल्यूज याद रख ली ना कि टीएफसी का क्या रखना है, टीवीसी का क्या लिखना है, उसका आपको पूरा का पूरा ग्राफ याद हो जाएगा। सिर्फ आपको देखो उसमें भी टोटल फिक्स कॉस्ट क्या है हमारा, बेसिकली 12 12 12 हमने लेके चला है, बस आपको टोटल वेरिएबल कॉस्ट जो है हमारा उसको याद रखना है, पूरे सारे स्केड्यूल्स बन जाएंगे आपके, राइट। चलो quickly take a screenshot of it और उसका हम सीखेंगे भाई कि एवरेज कॉस्ट का कैसे कर्व रहता है, कैसे डिराइव करना है, ओके।
डन। चलो भाई, तो बहुत सिंपल है ये सारी चीज़ें। अगर आपको टोटल वाला पूरा समझ आ गया है कि भाई टोटल कॉस्ट क्या होता है, टोटल फिक्स कॉस्ट क्या होता है, टोटल एवरेज कॉस्ट क्या होता है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, अगर वो समझ आ गया है तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपके लिए बहुत ईजी होंगे to understand. So what is average cost, है ना। एवरेज कॉस्ट हमने क्या बताया भैया, ये total cost divided by Q है। और अगर हमारी भाषा में बोले तो एवरेज कॉस्ट क्या होता है, बेसिकली जब मैं अपना average variable cost plus average fix cost को जब मैं ऐड कर दूंगी तो मेरे पास एक तरीके से एवरेज कॉस्ट आ जाएगा। इसका मैंने क्या बोला, जैसे कि हमने देखा था ना, अब एक बार ना इसको मैं आपको पूरा रिलेट करके बता देती हूँ तब आपको समझ आएगा। हमने टोटल में कुछ चीज़ें पढ़ी थी। टोटल में मैंने क्या पढ़ा था कि मेरा जो टीएफसी है वो तो हमारा straight line horizontal to X axis रहने वाला है क्योंकि फिक्स्ड रहता है। लेकिन मैंने क्या बताया था आपको कि जो मेरा वेरिएबल कॉस्ट है वो कैसा है कि भाई जीरो से ही शुरू होता है, बिकॉज जितना आप प्रोडक्शन बढ़ाओगे उतना ही वेरिएबल बढ़ेगा। तो कुछ इस तरीके से हमने इसका शेप देखा था, राइट। फिर जब मैंने टोटल कॉस्ट निकाला तो मैंने आपको क्या बोला था कि टोटल कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट रिलेटेड है। तो दोनों के हमने देखा था कि वो एक तरीके से शेप भी सेम था, लेकिन हमारा जो टीसी था ऊपर था और टीवीसी हमारा कुछ इस तरीके से था। ये हमने बनाया था, ये क्लियर हो गया। अब मैं आपको ना एक और बना के दिखाती हूँ, ये वाला केस। सबसे पहले जो मेरे पास आता है स्टूडेंट्स की जो मेरा एएफसी है, तो एएफसी तो मेरा कुछ इस तरीके से बन गया था, डाउनवर्ड स्लोपिंग था, ना इधर टच कर रहा है ना इधर टच कर रहा है। और ये वाला पार्ट हमारा क्या था, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला था। अब मैंने आपको क्या बताया था कि थोड़ी सी टेढ़ी सी स्माइल किसकी है भाई, थोड़ी सी टेढ़ी सी स्माइल हमारी किसकी एक तरीके से एवीसी की है। और अब जो आपने एक तरीके से देखा है हमारा एवरेज कॉस्ट का, तो वो भी कुछ इस तरीके से ही जा रहा है। तो मुझे बता दो इन तीनों में से कौन दो रिलेटेड है, कौन दो रिलेटेड है? एक है मेरा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट रिलेटेड है और एक मेरा रिलेटेड है स्टूडेंट्स एवरेज कॉस्ट। यानी जैसा एबीसी का एक तरीके से शेप है उसी से इन्फ्लुएंस हमारा एवरेज कॉस्ट होने वाला है। क्यों? बिकॉज फिक्स तो फिक्स्ड ही रहना है, राइट। तो जो चेंजेस आते हैं वो वेरिएबल की वजह से आ रहे हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रख के आपको सारे शेप्स याद होने चाहिए। क्लियर? तो ये भी मेरा यू शेप था, है ना, और ये भी मेरा यू शेप्ड ही हो जाएगा। क्लियर? ये सारी चीजें हम समझ चुके हैं पहले भी। तो coming back to this particular point, अगर मैं बोलती हूँ तो हमारा जो एसी है वो किस तरीके से बनेगा स्टूडेंट्स, कुछ इस तरीके से, ठीक है। So you have to remember these things, because जब आने वाले क्लासेस में एक बार जब हम लोग मार्जिनली पढ़ लेते हैं, जब हम सब चीज़ों के रिलेशनशिप देखने का जाते हैं ना कि कौन किससे कैसे रिलेटेड है, तब बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती है चीज़ समझने के लिए। सो दैट इज वाई ये जो छोटी छोटी चीज़ें ना हर पर्टिकुलर ग्राफ और शेड्यूल की आपको याद रखनी पड़ेगी। Okay, quickly take a screenshot of it जल्दी से।
Done? Okay. So what are the important observations about the all three? अब देखो कैसे बनेंगे। सबसे पहले मेरे पास क्या था, ए एफ सी था, ठीक है। फिर क्या हो गया मेरे पास, ए वी सी हो गया, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि भाई टोटल है तो थोड़ा ऊपर ही रहेगा, तो एवरेज कॉस्ट हमेशा थोड़ा ऊपर रहेगा, ये कहीं भी एक दूसरे को कट नहीं करता है। तो किस तरीके से हमारा ग्राफ बनने वाला है यहाँ पे देखो। सबसे पहले मेरा क्या आ गया, ए एफ सी, ठीक है। फिर जहाँ पे थोड़ा ये डाउनफॉल होना शुरू हो जाए इसका, वहीं से आपको कट करना है, तो ये क्या हो गया मेरा एक तरीके से ए वी सी, और इन्हीं के ऊपर क्या हो जाता है मेरा स्टूडेंट्स ए सी। तो कुछ इस तरीके से आपके ग्राफ्स बनने वाले हैं। क्लियर हुआ? Very similar, right? So let's see what are the observations. तो अगर हम एसी की बात करते हैं, curve will always lie above the AVC and AFC because AC at all levels of output includes both AVC and AFC. भाई दोनों का टोटल है तो टोटल तो हमेशा ज़्यादा रहेगा ना इंडिविजुअल से, तो इसलिए हमेशा ऊपर रहता है। जैसे कि हमने देखा था इस वाले केस में, जब मैंने आपको आई थिंक टीएफसी वाला बताया था, उसमें हमेशा जो टोटल कॉस्ट है हमेशा ऊपर रहता है। सिमिलरली यहाँ पे भी एवरेज कॉस्ट हमेशा ऊपर रहेगा। पहला पॉइंट क्लियर हुआ। सेकेंड पॉइंट देख लेते हैं स्टूडेंट्स, वो है कि जो एवीसी है reaches its minimum point at a level of output lower than that of AC. तो अगर हम बात करते हैं students, what is the minimum point of AVC, यहाँ पे, ठीक है, और यहीं पे क्या वो इंटरसेक्ट करता है किससे, एएफसी से। ये जो मिनिमम पॉइंट होता है इसी पे एएफसी से वो इंटरसेक्ट करता है, और वो हमेशा पहले होगा किससे, एसी के मिनिमम पॉइंट से। एसी का मिनिमम पॉइंट क्या है, ये है, यहाँ पे आप देख सकते हो कर्व ऐसा हो गया। तो ये जो डिस्टेंस है ना, ये हमेशा आपको ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। दैट इज, अगर मैं बात करती हूँ इसकी, तो हमें याद रखना है जो एवीसी का मिनिमम पॉइंट है उस पर वो एएफसी को कट करता है, और इसका जो मिनिमम पॉइंट है एवीसी का वो हमेशा पहले होगा किससे, एसी के मिनिमम पॉइंट से। तो हमें, क्योंकि एसी भाई ज़्यादा बड़ा तो हर एक चीज़ बाद में आएगी, सबसे पहले इसका आएगा वेरिएबल कॉस्ट का। ऐसे याद रखना है कि भाई जो हमारा एवरेज कॉस्ट है it is bigger than this, है ना, इससे ज़्यादा है, तो दैट इज वाई हम क्या याद रखेंगे कि जो मेरा हमारा एवीसी का जो मिनिमम पॉइंट है वो पहले आएगा, और दूसरे नंबर पे क्या आएगा मेरे पास, एसी का मिनिमम पॉइंट। तो मैं ये बोल सकती हूँ कि एवीसी का जो मिनिमम पॉइंट है हमेशा एसी के मिनिमम पॉइंट से पहले आएगा। That AVC reaches its minimum point at a level of output lower than that of AC. As the output increases, जैसे जैसे हमारा आउटपुट बढ़ता चला जाता है, the gap between AC and AVC curve decreases. तो जैसे जैसे आउटपुट हमारा बढ़ता चला जाएगा तो एवरेज कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट जो हमारा यहाँ पे है ना, एवरेज कॉस्ट जो है और हमारा टोटल कॉस्ट जो है, हमारा एवरेज कॉस्ट, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो कम होता चला जाएगा, ठीक है। But they never intersect each other. तो ऑफकोर्स दोनों साथ में जरूर आएंगे पर कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। क्यों? Because of AFC. बोलेगा भाई मैं भी तो हूँ, तुम लोग कहाँ आपस में मिलने चले, मेरा भी तो थोड़ा ख्याल रखो। सो दैट इज वाई क्या होगा स्टूडेंट्स, तीन चीजें जो मुझे यहाँ पे सीखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ अच्छे से बता देती हूँ कि ये मैंने आपको तीनों के तीनों इंडिविजुअल ग्राफ्स बनाए थे, अब सबको साथ में कैसे बनाना है उसका देखा है। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक तरीके से आप बना दो ए एफ सी, फिर आपको मेक श्योर करना कि आप उस लेवल पे काटो जहाँ पे आपका जो, अ, ए, ए वी सी है वो भी मिनिमम हो। तो ये जैसे कि मैंने किया तो ये मिनिमम है मेरा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तो इंक्रीजिंग फेज पे है। और फिर ये आपको कुछ ऐसे बनाना है क्योंकि इन दोनों का जो डिस्टेंस है, रुको मैं इसको सही से बनाती हूँ, है ना, जो इन दोनों का जो डिस्टेंस है ये आप मान के चलो ये कम होना चाहिए। ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हो ना, ये डिस्टेंस जो है ये कम होगा लेकिन कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेगा। दो चीज़ें जो मुझे यहाँ पे याद रखनी है स्टूडेंट, सबसे पहले तो ये जो एसी का यहाँ पे जैसे कि सपोज ये मिनिमम पॉइंट है, है ना, ये मिनिमम पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है, तो जो एसी का मिनिमम पॉइंट है, जो एसी का मिनिमम पॉइंट है विल कम आफ्टर, ऐसे याद रखना, एवीसी मिनिमम पॉइंट, ठीक है। जैसे कि इसको मार्क कर देती हूँ ए और इसको मैंने मार्क कर दिया बी, तो आपको हमेशा का ये हमेशा याद रहेगा, ठीक है। जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस चीज का, quickly. Done, okay. So students, हमने क्या ये तीनों पॉइंट सीख लिए हैं, इसका भी आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Done, okay. So this was all about this video students. आने वाले क्लासेस में हम डिस्कस करने वाले हैं कि मार्जिनल कॉस्ट क्या है। ये जितनी भी चीज़ें हैं मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको जो भी रिलेटेड है, जैसे कि एवरेज कॉस्ट से जो तीनों रिलेटेड थे मैं साथ में वीडियो ले आई, टोटल के जितने भी रिलेटेड थे साथ में वीडियो ले आई, बिकॉज क्या है अलग-अलग पढ़ेंगे तो बहुत कंफ्यूजन आएगा। तो एक एक करके पहले बंच फिनिश करते चले जाएंगे, फिर साथ में कंबाइन करके क्या रिलेशनशिप है भाई सबके बीच में उसको फिगर आउट कर लेंगे, राइट स्टूडेंट्स। तो students as you all know that we are on your favourite platform Magnet Brains, जो प्रोवाइड करता है आपको free and quality education, not just for CBSE, different state boards को भी हम कवर करते हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. अगर हम CBSE बोर्ड की बात करें तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाते हैं।
And we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक। आपको E-Notes एंड ई बुक्स भी मिल जाते हैं स्टूडेंट्स, जिसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और सिर्फ यूट्यूब पे ही नहीं, हमें डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको फॉलो करना है, जैसे कि ट्विटर हो गया, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, एवरीवेयर, ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो स्टूडेंट्स। आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है आप हमारे एप्लीकेशन और हमारी वेबसाइट को भी जाकर रेफर कर सकते हो। And keep learning, be motivated, be consistent, and thank you for watching this video.